नमस्कार, Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी रेसिपी है मूंग दाल का हलवा। इजी रेसिपी है पर थोड़ा टाइम लगता है इसको बनाने में। तो आज हम देखेंगे इसको कैसे बनाना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ली है सौ ग्राम मूंग की दाल। इसको मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो के रखा था और इसमें से भीगने के बाद पूरा पानी निकाल दिया है और इसको ड्राई कर लिया है अच्छे से। सौ ग्राम मूंग की दाल के लिए हमें चाहिए सौ ग्राम शक्कर और पचहत्तर से सौ ग्राम घी। तो यहाँ पे मैंने पचहत्तर ग्राम घी यूज़ किया है और दाल को ऐसे दरदरा पीस लिया है, ज़्यादा पेस्ट नहीं बनाना है, दरदरा पीसना है। एक बड़े बाउल में हम दो कटोरी पानी ले लेंगे, उसमें डाल देंगे सौ ग्राम शक्कर और ये केसर पानी में भिगोया हुआ उसमें डाल देंगे और इसको हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। अब एक कढ़ाई कढ़ाई में हम लेंगे घी। यहाँ पे मैं दो से तीन चम्मच घी यूज़ करूँगी। पहले हमें यहाँ पे एकदम से पूरा घी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके घी डालना है। तो यहाँ पे मैंने पहले तीन चम्मच घी डाल दिया है, इसको अच्छे से मेल्ट होने देंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे मूंग की पीसी हुई दाल और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब हम मूंग की दाल हलवे घी में डालते हैं तो ये थोड़ा डिफ़िकल्ट होगा, पहले पहले चलाना हार्ड जाएगा, फिर जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा तो मूंग की दाल जो है सेपरेट होती जाएंगी। मूंग दाल के हलवे को हमें यहाँ पे लो टू मीडियम हीट पे पकाना है। हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो ये मूंग की दाल जल जाएंगी। और मूंग की दाल के हलवे के लिए रोस्टिंग बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसको लगातार चलाते रहना है। देखो तीन से चार मिनट के बाद हम इसमें और थोड़ा घी डाल देंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे। देखो पाँच मिनट के बाद मूंग की दाल थोड़ी सेपरेट हो गई है अच्छे से। इसमें और थोड़ा घी डाल देंगे और इसको और पंद्रह मिनट के लिए चलाते रहेंगे। देखो पूरा हलवा दाल पकने को बीस मिनट लगे हैं। अच्छा कलर भी आया है और स्वाद भी है अच्छा। और जो हमने पानी लिया था शक्कर का, उसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा फूड कलर। यहाँ पे मैंने पूरा घी यूज़ किया है, एकदम थोड़ा सा ही बचा है। अब ये मूंग की दाल में हम डाल देंगे पानी गर्म हुआ हुआ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें लम्स ना तैयार हो, इसीलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालना है। एकदम से पूरा पानी डाल देंगे तो लम्स हो सकते हैं मूंग दाल के।
अच्छे से मिक्स करना है। अब मैं इसमें डाल दूँगी पूरा पानी। मूंग दाल ने पूरा पानी सोख कर लिया है, अच्छे से ड्राई हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स और बचा हुआ घी। यहाँ पे मैंने पूरा बचा हुआ घी डाल दिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिया है काजू, बादाम और पिस्ता बारीक कटा हुआ। इसमें हम डाल देंगे इलायची पाउडर एक छोटी चम्मच। और यहाँ पे हमारा मूंग दाल का हलवा पक के रेडी है। मूंग दाल का हलवा पकाने के लिए मुझे यहाँ पे तीस मिनट लगे हैं, बीस मिनट रोस्टिंग के लिए और दस मिनट पानी डालने के बाद। तो इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे और ऊपर से डाल देंगे dry fruits. So thanks for watching my recipe.